kidsplot.com में आपका स्वागत है। इस कहानी का आनंद लें और अपने दोस्तों के साथ साझा करें। चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक बार, एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में जैक नाम का एक युवा लड़का रहता था। जैक को खोजबीन करना बहुत पसंद था और हमेशा से था रोमांच की तलाश में। एक दिन मंत्रमुग्ध जंगल में घूमते समय उसकी नजर एक पर पड़ी। अनोखा दृश्य। यह मिस्टर व्हिस्कर्स एक बिल्ली थी जो बात कर सकती थी। जैक को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था और दोनों जल्दी ही दोस्त बन गए। मिस्टर व्हिस्कर्स ने जैक को एक गुप्त मानचित्र के अस्तित्व के बारे में बताया जिसमें था उन्हें जंगल के भीतर छुपे खजाने तक ले जाने की शक्ति। जिज्ञासु जैक और मिस्टर व्हिस्कर्स मानचित्र खोजने की खोज में निकल पड़ा। जैसे ही वे जंगल में गहराई तक गए, उन्हें ठोकर लग गई। राजकुमारी लिली, जिन्होंने उनके साहसी साहसिक कार्य में सहायता की पेशकश की, तीनों को विभिन्न परीक्षणों का सामना करना पड़ा और उनकी यात्रा के दौरान कष्ट। उनका सामना स्नार्ली द गोब्लिन से हुआ, जिसने नक्शा चुराने की कोशिश की थी। उनके यहाँ से जैक की बहादुरी और राजकुमारी लिली की बुद्धिमत्ता ने उन्हें दुष्ट भूत पर काबू पाने में मदद की। उनके बहुमूल्य खजाने के मानचित्र की सुरक्षा सुनिश्चित करना। जैसे जैसे वे अपनी मंजिल के करीब पहुंचे, उन्होंने एक रहस्यमय आकृति द्वारा संरक्षित एक राजसी पुल का सामना करना पड़ा। पुल के संरक्षक ने चुनौती दी, उन्हें अपनी योग्यता साबित करने के लिए पहेलियों और परीक्षणों से अवगत कराएं। अपनी संयुक्त बुद्धि और चालाकी के माध्यम से जैक, मिस्टर व्हिस्कर्स और प्रिंसेस लिली ने सफलतापूर्वक परीक्षण पास किया और पुल पार किया। आखिरकार वे छिपे हुए खजाने तक पहुंचे, बहुमूल्य रत्नों और जादुई कलाकृतियों से भरा एक चमचमाता संदूक। अचानक एक राजसी गोल्डन यूनिकॉर्न उनके साहस और दोस्ती को पुरस्कृत करते हुए उनके सामने प्रकट हुआ। यूनिकॉर्न ने उनकी इच्छा पूरी की और उन्होंने निस्वार्थ भाव से इसका उपयोग समृद्धि और खुशियां लाने के लिए किया। उनका गांव अपने साहसिक कार्य के अंत के साथ खुशी और ज्ञान से भरपूर जैक, श्रीमान व्हिस्कर्स और राजकुमारी लिली नायक के रूप में घर लौट आए। उन्होंने अपनी प्रेरणादायक उल्लेखनीय कहानी साझा की, दूसरों को अपने स्वयं के रोमांच की तलाश करने और जादू को अपने दिलों में अपनाने के लिए। समाप्त।